हे दोस्तों स्वागत आप सबका मैं हुरा अलग डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट, मोटिवेशन स्पेकर, फाउंडर ओफ वॉक्सम्डेसलिशन्स डॉट कॉम आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ इंस्टाग्राम आड्स की बारे में दोस्तों अगर आप एक बिजिनस स्पेंड है, आप एक आपका कोई लोकल बिजिनस है और आप उपने बिजिनस को ग्रूव करना चाते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको completely step by step एक Instagram का advance ad create करके बताने वाला हूँ और साथी साथ दोस्तों आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना जो ad है वो Instagram पे कैसे create कर सकते हैं आप वहाँ पे targeting कैसे कर सकते हैं building कैसे लगा सकते हैं budget कैसे decide कर सकते हैं आप completely advanced Instagram का ads कैसे बना सकते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको completely step by step guide करने वाला हूँ तो दोस्तों अगर आपको भी Instagram का ad बनाना है आप भी एक businessman है, entrepreneur है और आप आप उन्हें business को promote करना चाहते हैं तो इस वीडियो का नित्रक जरूर देखेगा और अगर आपको ऐसे videos लगातार देखने हैं अगर आपको digital marketing सीखने हैं, motivational videos देखने हैं या business related videos लगातार देखने हैं तो चानल अभी subscribe कर लिजेगा नीची जो आपको red button का subscribe button देखे हैं उस पे click कर लिजेगा और साथी साथ जो bell icon का button आएगा पर भी press कर लिजेगा ताकि आपको नहीं वीडियो को notification मिलते रहें और आप से में साथ digital marketing सीखते रहें motivational videos देखते रहें और अपने business को grow करते रहें तो जोली दोस्तों आप बनाते Instagram का आडड उसके लिए चलते हैं अपने laptop की screen पर आठ रहन करने के लिए सबसे पहले आपको Google में विजिट करना है Google में विजिट करने के बाद दोस्तों आपको यह प्लिखना है ads on Instagram और उसके बाद आपको search button पर क्लिक कर देना search button पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करें कि Google के अंदर एक website का link आएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं business.instagram.com और advertising आपको यहाँ पर दिख रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं advertising on Instagram Instagram for business इस वाले link पर आपको क्या करना है क्लिक कर देना link पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे Instagram का जो advertising page है वो आपके सामने खुल जाएगा देखें यह दोस्तों आपके सामने page खुल गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं business.instagram.com और यहाँ पर advertising जो platform Instagram का वो आपके सामने खुल गया लेकिन दोस्तों मैं आपको एक और चीज बता देता हूँ यह आपके सामने page खुल रहा है लेकिन यहाँ से आप कोई भी आड नहीं बना सकते ना create कर सकते हैं ना उसको manage कर सकते हैं और ना अपने business को promote कर सकते हैं मैं आपको एक और चीज बता देता हूँ कि अगर आपको पता नहीं है तो Instagram को वैसे Facebook ने खरीद लिया है तो आपको जितने भी pages पे जितने भी आपको ads वगरा बनाना है Instagram पे अपना business promotion करना है किसी भी type का आपको ad बनाना है तो वो आपको Facebook पे जाके ही बनाना पड़ेगा वैसे आप अगर mobile application यूज करतें Instagram का तो आप सीधा mobile application से बना सकते हैं उसका video भी मैं आपको बना के दे दूँगा next video आपका Instagram पे उससे relative में बना के दे दूँगा कि mobile application पे आप Instagram के ad कैसे चला सकते हैं लेकिन दोस्तो Instagram का ad यहां से आप नहीं बना सकते हैं यहां से आप उसकी पूरी information ले सकते हैं कि किस प्रकार से अपनी Instagram के ad आप चला सकते हैं लेकिन दोस्तो मैं आप Facebook पे कैसे Instagram के ads बनाएंगे कैसे चला सकते हैं वो आज इस वीडियो में हम आपको complete बना के बताऊंगा और आपको एक ad complete setup करके बना के बताऊंगा कि आप अपने Instagram का ad कैसे बना सकते हैं तो इस वीडियो को complete तक जरूर देखना इसकी मत करना तो सबसे पहले दोस्तो Instagram का business page और advertising page वो आपके सामने खुल गया है पहले सबसे पहले आप इनकी information ले लीजे कि किस परकार से आप यहाँ पर आड बगर चला सकते हैं कौन-कौन से आड चला सकते हैं सबसे पहले आप वो experience यहाँ पर ले लीजे तो उसको लिए आप यहाँ पर नीचे scroll down करिए सबसे पहले देखिए आप stories आड आप चला सकते हैं आपकी Instagram के अंधर stories आती है वो आप चला सकते हुं फो consist आड चला सकते जो भी आपका photo है आपका profile photo या बसनेस का कोई भी photo उसको आप प्रमोट पिर सकते हैं वीडियोय चला सकते हैं अगर उसके साथ साथ दोस्तों, अगर आप यहां पर collection ads चलाना है, अगर आपको shopping ads वगरा चलाना है, तो आप यहां पर collection ads भी चलाना है, तो वो ad भी आप यह चला सकते हैं, यह सारे के सारे जो है Facebook के अंदर आप चला सकते हैं किस परकार से आप चला सकते हैं देखिए विफिन अप आप आप आपको दिखे रहा होगा अगर आपको अप्लिकेशन की मदद से चला है तो आप आप आपको बताया कि उसका वीडियो में आपको बना के दिखा दूगा और साथी साथ दोस सकते हैं अब वो आप कैसे चला सकते हैं मैं आपको step by step completely एक आड बना के बता देता हूँ सबसे पहले देखिए आपको यहाँ पर get started का option आपको देख रहा हुगा तो इस वाले बटन पर आपको क्लिक करना है आप अपने business को promote कर सकते हैं easily आपको जो भी चाहिए वो आप easily यहाँ से create कर सकते हैं देखिए तीन steps में आपको यहाँ पर campaign करना है इस से related दोस्तों अगर आपको और भी वीडियो चाहिए facebook आड से related तो मैंने काफी सारे वीडियो अल्रड़ी बना रखें link आपको description में मिल जा जिसके अंदर आप audience placement budget schedule वगरा जो भी है आपको complete करना पड़ेगा process और तीसरा last step है आपको अपना ad बनाना पड़ेगा जिसके अंदर आप अपना ad format media additional creative वगरा जो भी है जिसके अंदर title description tag वो जो सारी चीज़े हैं आपको वो डालनी पड़ेगी अब आप कैसे बना सकते ह यह campaign मैं आपको यहां पर बना कर बता देता हूं सबसे पहले आज मैं आपको यहां पर ट्राफिक वाला campaign बना के बता देता हूं कि आप अपने Instagram अकाउंट से अपनी website वगरा पर traffic कैसे जनरेट कर सकते हैं तो यहां पर आपको क्या करना traffic वाले button पर आपको option पर आपको क्लि आप अन कर लिजिए button और उसके बाद आप यहां पर दो तरीकी से अपना बजर्ट लगा सकते हैं daily लगाना है तो डेली लगा सकते हैं lifetime बजर लगाना है तो lifetime लगा सकते हैं वो आप अपने according देख सकते हैं उसके बाद आपको यहां पर continue बटन का option दिख रहा होगा तो continue वा information आप से डालने को लिए बोली जा रही है सारी की सारी information आप यहां पर डाल देंगे जिसके बाद आपका यह step भी complete हो जाएगा सबसे पहला आपको यहां पर addset name डालना है addset name के अंदर दोस्तों आप अपने according addset name डाल सकते हैं जिस भी name से अपना आपको campaign या addset name आपको डू addset name को आपको ट्राफिक का option मिल रहा है ट्राफिक आपनी campaign बनाए तो ट्राफिक आपको कहां लेके जाना है website पर लेके जाना है mobile application पर लेके जाना है messenger या WhatsApp पर कहां आपको ट्राफिक जनरीट करना है वो आप अपने according चूस कर सकते हैं उसके बाद आपको यहां पर नीचे स् देख रहा होगा offer के अंदर दोस्तों अगर आप अपने customers को आप offer वगरे कुछ देना चाते हैं तो offer वगरे यहां से आप easily create कर सकते हैं उसके बाद आप यहां पर audience का option देख पा रहा है audience के option के अंदर दोस्तों आप अपने business के according जो भी आपका product जो भी services है उसके according आप अपन है आपको यहां पर people living in this location यह वाला option आपको choose करना है उसके बाद आपको audience यहां पर दिखे एक बार दुबारा से filter हो रहा है filter होने के बाद दुबारा से आपकी audience आ गई है उसके बाद अपना location जिस भी location में आप target करना चाहें वह location आप यहां से डाल सकते हैं जिससे कि मैं य audience को select कर सकते हैं target कर सकते हैं देली इंडिया target हो गया उसके बाद आपको क्या करना है नीचे scroll down करना है और बाकी की जो information है वो भी आपको complete करनी है आप यहां पर अपना gender वगएरा age वगएरा choose कर सकते हैं जिस भी gender को आप target करना चाहते हैं वो आप यहां पर choose कर सकते हैं और simply लिए उसके बाद आपको यहां पर save the audience का option आपको दिख रहा होगा इस बाले बटन पर आपको क्लिक कर देना से वाले option पर आपको क्लिक कर देना ओडिन से करने के बाद दोस्तों अब आपको नीचे scroll down करना और यहां पर देखे मेन आपको जो है placement आपको दिख रहा होगा placement क के अंदर आपको changes करने यहां पर automatic placement दिख रहा होगा automatic placement को आपको हटाना और यहां पर manual placement आपको दिख रहा होगा manual placement पर आपको क्लिक कर देना है manual placement पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको यहां पर करना देखे platform सबसे पहले आपको दिख रहा है तो मैंने आपकी यहां यहां पर messenger भी remove कर दीजिए ताकि सिर्फ आपका Instagram बचेगा और जहां पर भी आपको Instagram में आड चलाने वो Instagram में आपके चल जाएंगे यहां से देखिए सारे के सारे platforms मैंने remove कर दिये हैं और यहां पर आप audience size वो है वो भी यहां पर update हो रही है Instagram के अंदर भी दोस्तों आप placement चूज कर सकते हैं प्लेश्मेंट यानि Instagram के अंदर आपको कहां कहां आड चलाने Instagram की फीड के अंदर आपको चलाना है तो यह आप रहने दीजिए नहीं चलाना तो इसको भी हटा सकते हैं बड़ इंस्टाग्राम का फीड में आप आड नहीं चलाएंगे तो विशे कहां चलाएंगे वह आपको सोच लीजिएगा मुझे बताने की जरूत वैसे नहीं है इंस्टाग्राम एकिस्प्लोर में चलाना है तो आप चला सकते हैं नहीं चलाना तो आप रचा सकते हैं वह आपकी मर्जी है तो अपको अब करना है इसके अंदर आपको लिंकस क्लिक पर ही रहने दिना है जब को लिंक पर क्लीक करेगा तब या आपका चार्ज कटेगा नहीं करेगा तो नहीं कटेगा यानि की आड नेम डालना है जिस भी आड नेम से आपको अपना आड रन करना मैंने डिजिटल मार्गटिंग डाला था ट्राफिक के लिए बना रहा हूं तो मैं यहां पर डिपॉल्टी रहने देता हूं कुछ नहीं छेड रहा हूं उसके बाद आपको यहां पर आइडेंटी आपको आड नहीं चलेगा क्योंकि फेस्बुक का पेज यहां पर आपको डालना पड़ेगा उसके बाद दोस्तों आपको इंस्टाग्राम अकाउंट चूज करना है इंस्टाग्राम अकाउंट उस वाले अकाउंट को आपको चूज करना है जिस भी इंस्टाग्राम अकाउंट की कैसे link कर सकते हैं तो मुझे comment करिए इस पर भी मैं आपको video बना के दिखा दूँगा बता दूँगा ताकि आप अपने ये दोनों account भी एक दूसरे के साथ जोड सके उसके बाद दोस्तों आपका ये काम complete आपको करना है उसके बाद आपको नीचे scroll down करना है और नीचे scroll down करने क सकते हैं यहाँ पर आपको करसल यानि की दूसरी में इस परकार का कुछ चलाना है तो आप ये वालार चूश कर सकते उसके दोस्तों image format चूज करने के बाद अब आपको नीचे स्क्रोल डाउन करना है और यहां पर आप देखिए media का option आपको दिख रहा होगा media के option के अंदर दोस्तों आपको यहां पर अपनी image वगरा लगानी है तो अगर आपके पास already को image वगरा नहीं लगी होई तो आप add media पर click करिए और यहां पर देखिए add image वगरा पर click करिए add image पर आप दोस्तों जैसे click करेंगे अगर आपके facebook account में कोई image है तो यहां पर आ जाएगी यहां पर आप देख सकते हैं मेरे account में मैंने यहां पर बहुत सारी image अड़ कर रखी है काफी सारे clients वगरा की भी है और काफी सारी मेरी भी है तो वो सारी की सारी यहां पर आ जाएगी इन में से दोस्तों मैं अभी एक image ले लेता हूं यहां पर देखिए मैं यह वाला image लेता हूं Google Ads वीडियो वाला और उसके बाद इसको आपको इसके size और इसके pixels और इसके format वगरा भी देखने पड़ेंगे वो आपको यहां सारी की सारी चीज़े यहां पर guide करी हुए देखिए यह सारी की सारी चीज़े आपको guide करी हुई है तो आप यह एक बार देख लीजे ताकि image आपको fit करने में कोई problem नहीं हो उसके बाद आप यहां पर नीचे scroll down करिए और जो आपका last काम है वो आपको यहां पर करना है यह आपको links लगानी है सबसे पहले आपको primary text लगाना है उसके बाद आपको website वगेरा जो भी आपको completely step by step करनी है तो मैं आपको करके बता देता हूं सबसे पहले primary text में मैंने किस से related ad बना रखा था digital marketing से related तो मैं यहां पर digital marketing लिए देता हूं मैं यहां पर डाला digital marketing में ने डाला उसके बाद आपको किस पर traffic लेके जाना है website तो आपको यहां पर website का URL डालना है तो मैं यहां पर website का URL डाल देता हूं मैं यहां पर डालेता हूं www.meri.seugstation.org मैं यहां पर डाल देता हूं और उसके बाद आपको यहां पर थोड़ा साइड में क्लिक करना है website डालने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है आपको एक call to action बटन भी लगा नहीं पर देखिए call to action बटन दिख रहा गा आपको यहां more का बटन भी आप रहने दे सकते हैं learn more का बटन आप लगा सकते हैं जिससे आपकी website पे लोग visit कर लेंगे अब दोस्तों आप यहाँ पर एक चीज़ देख सकते हैं मेरे पास instagram feed के अंदर जो आपका add कैसे दिखेगा वो आपको यहाँ पर नहीं दिखरा लेकिन अगर आपका instagram account पे profile अपने add वगरा कर रखी है तो आपको सब चीज़े दिखेगी आपको यहाँ पर tension लेने की जरूद नहीं है सारा का सारो जो मैंने step आपको दिखा है वो सब बहुत अच्छा है अगर आप यह करेंगे तो आपका account आपका add बनेगा भी और चलेगा भी उसके बाद दोस्तों आपको finally क्या करना है यहाँ पर देखे language वगरा अगर आपको add करनी है तो आप अपने according language add कर सकते हैं और add इंसरा का नाम media ID यहाँ पर मैंने जो ID है उसके अंदर profile add नहीं कर रखी है profile picture इसी वज़े से problem हो रहा है अदोवाइस कोई problem नहीं होता आप अपने profile picture जरूर update करके रखिएगा उसके बाद simply आपको यहाँ पर confirm आले option पर क्लिक करते ही आपका add बन जाएगा और submit हो जाएगा पर review के लिए चला जाएगा और उसके बाद आप अपना Instagram का add easily चला पाएगा तो दोस्तों उमीद करता हूँ आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like बटन जरूर press कर दीजेगा और साथी साथ दोस्तों मेरा वीडि आप एक entrepreneur है business man है और आप अगर digital marketing course करना चाते हैं आप Facebook ads का course करना चाते हैं Instagram ads का course करना चाते हैं तो इस number पर आप हमें contact कर सकते हैं साथी साथ दोस्तों अगर आप business man है local business है आपका छोटे business man है और आप अपने business को grow करना चाते हैं उसके लिए आप digital marketing services चाते हैं तो आप हमा तरीके से आप grow कर सकते हैं, sales generate कर सकते हैं, तो दोस्तों आप अमारी इस website पर visit करके complete detail आप अमारी ले सकते हैं, या फिर आप हमें इस number पर contact करके भी आप अमारी complete digital marketing services ले सकते हैं, या फिर आप अमारा course भी सीख सकते हैं, तो दोस्तों वीडियो से लगातार देखने के लिए और चैनल सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए information के साथ, तब तक लिए नमस्कार दोस्तों, जैहिन